जी नमस्कार, मैं AIIMS delhi से रवि कुमार गुप्ता आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने Skeleton nursing के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो सभी को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं और इसी तरह आप पढ़ते रहें, बढ़ते रहें आगे, अपने ड्रीम को जल्दी से जल्दी पाएं और ये साल आपके लिए बहुत बहुत अच्छी हो, आपका ड्रीम जॉब आपको मिले। तो चलिए आज का, आज की जो क्लास में हम बात करने वाले हैं, पिछली क्लासेस में हमने जो बात करी थी Placenta के बारे में बात करी थी बच्चों। तो Placenta को आगे देखते हैं कि Placenta का और कौन-कौन सी कंडीशंस आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो मैंने कल की क्लास में आपको एक चीज़ बताई थी, मैंने कल की क्लास में आपको क्या बताया था कि सर जो फीटल सर्कुलेशन का जो ब्लड होता है, कि जो टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना होता है Placenta का, तो आपको बताया सर टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना था Placenta का। सर मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि सर टोटल ब्लड वॉल्यूम था 500 एम एल, था या नहीं था? कि सर आपने बताया था कि सर 500 एम एल में से मैटरनल का भी था, मदर का भी था, मैटरनल ब्लड भी था उसके अंदर और सर फीटल ब्लड भी था, था या नहीं था? कि सर बिल्कुल था। कि सर मैटरनल ब्लड आपने हमें साढ़े तीन सौ एम एल बताया, जबकि ये साढ़े तीन सौ एम एल और इसका बताया आपने डेढ़ सौ एम एल। तो इसको करेक्ट कर लेंगे सभी बच्चे कि मैटरनल जो ब्लड होता है वो डेढ़ सौ एम एल होता है बच्चों, और जो फीटल ब्लड होता है वो साढ़े तीन सौ एम एल होता है। क्या होता है उसको सारे बच्चे करेक्ट करेंगे कि मैटरनल ब्लड कितना था सर, डेढ़ सौ एम एल था, और साढ़े तीन सौ एम एल किसका था, बच्चे का ब्लड था। आगे बात समझ में उसको सारे बच्चे, अ, करेक्ट कर लेंगे। मैंने आपको पिछली क्लास में उसको गलत बता दिया था, तो इसको आज ही हम क्या करेंगे, करेक्ट कर लेंगे। आगे बात समझ में। चलिए अब मैं आपसे कल की क्लास से एक, अ, क्वेश्चन पूछता हूँ, एक मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ, ठीक है। तो oxygen supplied to the foetus at, foetus को ऑक्सीजन सप्लाई कैसे होती है, मतलब कि कितने एमएल पर केजी के हिसाब से होती है, तो आपको आंसर देना है सर। आंसर क्या जाएगा आपका कि एट एमएल पर केजी पर मिनट के हिसाब से होती है। कितनी होती है बच्चों, एट एमएल पर केजी पर मिनट के हिसाब से क्या होती है, ऑक्सीजन सप्लाई होती है किसको, फीटस को। आई बात समझ में यहाँ तक की, बहुत बढ़िया। अब मैं आपसे क्वेश्चन एक और पूछता हूं कि सर Placenta एट टर्म की हम बात करते हैं, Placenta एट टर्म की हम बात करते हैं कि सर वेट कितना होता है Placenta का, तो आपको बता देना है कि सर 500 ग्राम का होता है। कितने ग्राम का होता है बच्चों, कि सर 500 ग्राम का होता है। कितने ग्राम का होता है वजन उसका, 500 ग्राम का होता है। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर फीटल वेट कितना होता है, बच्चे का वजन होता है लगभग 3 केजी।
कितना होता है? अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि Placenta का वेट कितना होता है कि सर 500 ग्राम, उसका एमएल ऑफ ब्लड वॉल्यूम कितना होता है टोटल, तो आपको बताना है सर 500 एमएल। दोनों की दोनों बातें बहुत ईजी हैं समझने के लिए कि सर बिल्कुल ईजी है। अब मैं आपसे दूसरी बात कर रहा हूँ कि Placenta का आपने देखा वजन तो 500 ग्राम है और फीटस का वजन आपने देखा लगभग 3 किलो देखा देखा सर। अब मैं आपसे इनकी रेशो की बात करता हूं कि सर रेशो ऑफ Placenta और फीटस, फीटस और Placenta का रेशो क्या देखने को मिलेगा। क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे मेन एग्जाम के अंदर कि Placenta और फीटस का रेशो क्या देखने को मिलेगा। तो आपको लिखना है कि सर 500 ग्राम होता है, ठीक है, और 3 केजी को हम कैसे लिख सकते हैं सर कि 3000 ग्राम लिख सकते हैं। लिख सकते हैं नहीं लिख सकते, क्योंकि एक केजी के अंदर कितना होता है कि सर 1000 ग्राम होता है। होता है नहीं होता बच्चों? कि सर बिल्कुल होता है। तो हमने देखा कि कितना देखा हमने, कितना देखा कि 500 ग्राम से कितना देखा कि भैया ये रेशियो आपको निकल के आया, लेकिन और भी इसको हम काट सकते हैं कि सर बिल्कुल काट सकते हैं। तो 5 एकम 5, एक बार कटेगा 500 से तो ये, और ये कितना बार कट जाएगा सर, 6 बार कट जाएगा। तो आपका रेशियो जो निकल के आएगा वो कितना आएगा कि सर वन रेशो सिक्स आपका आंसर आपको देखने को मिल जाएगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? क्लियर सी बात है, यहाँ पे कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। अगर आपसे यही सवाल उल्टा पूछा जाए कि फीटस और Placenta का रेशियो बताओ, ये क्वेश्चन फीटस और Placenta का रेशियो अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो भी आपको आंसर क्या देना है सर, फीटस का तो 6 होता है, Placenta का 1 होता है, तो इसको आपको भी क्या कर देना है, उल्टा कर देना है। ठीक है, आगे बात समझ में चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत बढ़िया कि अगर मैं आपसे बात करूं, <clears throat> एक क्वेश्चन और देखते हैं। When is the weight of placenta, when is the weight of placenta and weight of fetus at which time equal? मतलब कि दोनों का, कि Placenta का भी वेट और फीटस का भी वेट, दोनों का वेट जो है वो एक समान हो जाए, इक्वल हो जाए। इक्वल का मतलब होता है कि एक समान हो जाना कब आपको देखने को मिलता है? तो सिंपल सी बात आपको लिख देनी है कि सर 17 वीक्स का जो समय होता है हमारे, कौन सा वीक का सर, 17 वीक्स का जो समय होता है, 17 वीक्स जो होता है उसमें Placenta का और फीटस का क्या होता है, जो वजन होता है वो एक समान आपको देखने को मिल जाता है। बहुत बढ़िया, चलेंगे। और ऑलमोस्ट कितना होता है बच्चों कि ऑलमोस्ट कितना होता है कि सर 150 ग्राम आपको देखने को मिल जाता है, ये एवरेज देखने को मिलता है। ठीक है, बहुत बढ़िया, चलेंगे।
जो Placenta होता है ना, placenta forming start six week की कितने वीक्स पे स्टार्ट होता है बनना, कि सर छह वीक पे होता है। कंप्लीट कितने वीक पे हो जाता है, कि सर कंप्लीट कितने वीक पे हो जाता है, कि सर आप सभी को पता है कि सर ट्वेल्व वीक पे कंप्लीट आपको देखने को मिलता है। मिलता है नहीं मिलता है, कि सर बिल्कुल देखने को मिल जाता है। अगर मैं आपसे बात करता हूं to locate the placenta, to locate the placenta, placenta को देखने के लिए तो best USG, best time to do USG, मतलब कि अल्ट्रासाउंड। यूएसजी का मतलब होता है अल्ट्रा सोनोग्राफी। आपने सुना है यूएसजी? यूएसजी का मतलब होता है अल्ट्रासोनोग्राफी। अल्ट्रा जो रेज होती है, टेट्रा रेज होती हैं, उनको ही हम क्या बोलते हैं, रेज बोलते हैं। सोनोग्राफी के अंदर अल्ट्रा रेज होती हैं, टेट्रा रेज होती हैं, एक्स रेज होती हैं, वो सारी चीज़ें होती हैं, वो अपनी फील्ड के बाहर है थोड़ी सी चीज़ें। तो हमें क्या करना है कि to locate the placenta best time to do USG, कौन सी टाइम होती है कि हमें अच्छा आ, सबसे अच्छा आपको देखने को मिले, तो आपको लिखना है कि होल प्रेगनेंसी फोर्टी वीक्स तक। और हम कह सकते हैं कि आप वैसे तो कर सकते हो, लेकिन आपको क्या करना है कि सर आंसर देना है हमें, तो आपको लिखना है थर्ड ट्राइमेस्टर, क्योंकि थर्ड ट्राइमेस्टर तक अच्छे से डेवलप हो चुका होता है, अच्छे से वजन उसका गेन कर चुका होता है Placenta, और प्रॉपर वर्क करने की उपस्थिति में होता है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? बहुत बढ़िया। चलिए अब कुछ हम ट्राइमेस्टर की बात करते हैं कि जो आ, हमारे ट्राइमेस्टर्स होते हैं, जैसे कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, कितने दिन का होता है कि सर आप, हमने तो पढ़ा है कि सर ट्वेल्व वीक का होता है कि ट्वेल्व वीक्स तक का फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, और अगले तीन महीने सेकंड ट्राइमेस्टर होता है, और अगले तीन महीने क्या होता है, थर्ड ट्राइमेस्टर होता है। जबकि ऐसा एग्जैक्ट आंसर नहीं होता है। जो एग्जैक्ट आंसर होने वाला है वो क्या होने वाला है कि thirteen weeks plus six days. कितने होते हैं बच्चों कि तेरह वीक प्लस छः दिन का जो बच्चा होता है उसको हम कहते हैं फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर रखा जाता है। और जो सेकंड ट्राइमेस्टर का बच्चा होता है, सेकंड सेकंड ट्राइमेस्टर किसको कहते हैं, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको लिखना है कि सर चौदह वीक्स प्लस चौदह वीक्स प्लस चौदह वीक्स से लेके twenty seven weeks plus six days. कितना होता है? कितना होता है बच्चों? तो आपको बता देना है कि सर चौदह वीक से लेके सत्ताईस वीक, सत्ताईस वीक प्लस सिक्स डेज तक का बच्चा जो होता है सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर रखा जाता है। और आप अगर थर्ड ट्राइमेस्टर की बात करते हो तो थर्ड ट्राइमेस्टर का जो बच्चा होता है वो कितने देखने को मिलता है कि सर कितना देखने को मिलता है? Twenty eight weeks to twenty eight weeks to twenty eight weeks to forty weeks. क्या होता है बच्चों? Twenty eight weeks to forty weeks तक का जो बच्चा आपको देखने को मिलता है उसको कहते हैं थर्ड ट्राइमेस्टर। आगे आपको बात समझ में, बहुत बढ़िया। चलेंगे। अगर मैं आपसे हिस्टोलॉजी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं बच्चों? हिस्टोलॉजी की। इसके अंदर इसकी इकाई क्या होती है, किससे मिलकर बना होता है, कितना इसका आ, साइज होता है, कितना इसका ग्राम वजन होता है, वो सब के बारे में इसके अंदर हिस्टोलॉजी के अंदर हम बातें करते हैं। सबसे पहली बात करते हैं कि it has Hoffe Hofweber cells. इसके अंदर क्या पाई जाती हैं बच्चों? हॉफ वेबर सेल्स पाई जाती हैं, जो कि क्या होती हैं कि सर फैगोसिटिक सेल्स होती हैं। क्या होती हैं बच्चों? हमारी फैगोसिटिक सेल्स होती हैं। फैगोसिटिक का मतलब क्या होता है कि हमें इन्फेक्शन से बचाने वाली जो सेल्स होती हैं उनको कहते हैं क्या? हॉफ वेबर सेल्स। जो Placenta के अंदर पाई जाती हैं वो सेल्स कौन सी होती हैं? हॉफ वेबर सेल्स होती हैं, जो कहाँ क्या काम करती है सर? फैगोसाइटिक, फैगोसाइटिक का काम करती हैं। फैगोसाइटिक किसे, फैगोसाइटोसिस हम किसे कहते हैं कि सर हमें किससे बचाती है? वो इन्फेक्शन होने से बचाती है, उनको इन्फेक्शन को किल करने के, बैक्टीरिया को किल करने का काम करती हैं। कौन करती हैं? Hofweber cells. क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। अगर मैं आपसे बात करूं कि sir dimension of placenta, placenta का जो डायमेंशंस होते हैं वो क्या-क्या आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहली मैं आपसे बात करता हूं कि डायामीटर कितना होता है, कि सर डायामीटर होता है पंद्रह से बीस सेंटीमीटर का डायामीटर होता है। डायामीटर का मतलब होता है कितने क्षेत्र में फैला हुआ होता है। अगर मैं दूसरी बात करता हूं आपसे, थिकनेस की बात करते हैं, अगर मैं थिकनेस की बात करता हूं तो कितना होता है। अगर मैं आपसे एवरेज की बात करूं कि सर एवरेज कितना हो सकता है, तो आपको दो से पाँच सेंटीमीटर आंसर देना है। कितना देना है? दो से पाँच सेंटीमीटर का आंसर देना है। और मैं अगर दूसरी आपसे बात करूं तो मैक्सिमम जो थिकनेस होती है, मैक्सिमम जो थिकनेस होती है वो कितनी हो सकती है सर? चार सेंटीमीटर की देखने को मिल सकती है। आपको क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है, दोनों का दोनों का आंसर बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा तरीके से मैंने आपको बताया है। और इनका आंसर जो होता है, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि average thickness of the placenta, तो आपको दो से पाँच सेंटीमीटर तक जाना, और मैक्सिमम कितनी हो सकती है, चार सेंटीमीटर सकती है, क्योंकि पाँच तक तो अपन रेंज को लेके चलते हैं, कोई भी रेंज होती है वो आगे पीछे हो सकती है ना। तो मैक्सिमम अगर आपसे पूछा जाता है कि मैक्सिमम थिकनेस कितनी हो सकती है, तो आपको बताना है कि सर फोर सेंटीमीटर हो सकती है। आगे बात समझ में यहाँ तक की, यहाँ तक कि क्लास के अंदर किसी को कोई डाउट है बच्चों? कि सर बिल्कुल नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Placenta thick is thick in centre and thin in periphery. समझ में आई बात कि अगर मैं आपसे कहूं कि जो Placenta होता है वो बीच में से थिक हो जाता है, क्योंकि बीच में से थिक होने का कारण क्या है कि बीच में से उसको अम्बिलिकल कॉर्ड और आर्टरीज को क्या करना है, फीटस तक जोड़ना है। कि बीच में से सर कैसा होता है, मैं अगर आपसे बात करता हूं कि सर बीच में से थिक होगा और पेरीफेरी से क्या होगा, पतला हो जाएगा। आइए आपसे बात समझ में कि सर आपने बताया कि सर यहाँ से थिक होता है, बीच में से थिक होगा और पेरीफेरी से कैसा होगा, कमजोर होगा, पतला देखने को मिलेगा। आइए बात समझ में आप सभी को, बहुत बढ़िया। जैसे आ, कोई जब नया नया रोटी बेलना रोटी बेलना सीखता है तो उसके अंदर क्या होता है कि बीच में से मोटी मोटी रख देता है, पेरीफेरी से क्या कर देता है, पतला कर देता है, उसी को कहते हैं हम Placenta. आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। अगर मैं आपसे बात करूं कि it if placenta if placenta is more than four centimetre, अगर आपको उसकी थिकनेस थिकनेस जो है आपको चार सेंटीमीटर से ज़्यादा देखने को मिलती है, अगर Placenta की थिकनेस आपको चार सेंटीमीटर से ज़्यादा देखने को मिलती है तो इसके अंदर दो कंडीशंस हो सकती हैं, या तो क्या है ट्विन प्रेगनेंसी है, या फिर उसकी जो मदर है वो है वो डायबिटिक है। अब इनकी कंडीशन क्या है, देखो दो बच्चे होंगे तो हमेशा क्या होगा कि Placenta जो होगा वो थिक होगा। अब डायबिटिक मदर का सर आपने क्यों बताया यहाँ पे कि डायबिटिक क्या होता है कि डायबिटीज के अंदर क्या होता है कि ग्लूकोज बहुत ज़्यादा होता है। इसका मतलब तो यही है कि ग्लूकोज बहुत ज़्यादा कंडीशन में देखने को मिलता है कि सर ग्लूकोज डायबिटिक मदर के अंदर बहुत ज़्यादा होता है और उसी के कारण से Placenta क्या देखने को मिलता है, थिक देखने को मिलता है। आगे बस में बहुत बढ़िया चलेंगे कि अगर मैं आपसे बात करता हूं, एक होती है आ, हम बात करते हैं कि अगर मैं आपसे बात करूं कि functional unit of placenta. Placenta की जो फंक्शनल यूनिट होती है वो क्या होती है देखेंगे। तो लोब्स होते हैं ना, लोब्स जिसको हम बोलते हैं लोब्यूल्स बोलते हैं, उनके अंदर कुछ लोब्स पाए जाते हैं और लोब्स के अंदर लोब्यूल्स पाए जाते हैं और लोब्यूल्स के अंदर या तो लोब्यूल्स बोल सकते हो या तो हमने क्या बोल दिया बच्चों, लोब्यूल्स बोल दिया, या फिर हमने बोल दिया कोटाइलिडॉन। क्या बोल दिया बच्चों, कोटाइलिडॉन। अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है कि फैगोसाइटिक सेल्स कौन सी होती हैं तो हॉबेबर सेल्स के नाम से बताना है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है कि सर फंक्शनल यूनिट क्या होती है Placenta की, तो आपको लोब्यूल्स के बारे में बताना है और कोटाइलिडॉन के बारे में बता देना है। आगे बात समझ में, यहाँ तक कि क्लास में किसी को कोई डाउट है बच्चों? देखो अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे कैसे यहाँ पे देखने को मिलती हैं। एक कंडीशन होती है मैटरनल सरफेस, दो सरफेस मिलती हैं, मिलती हैं बच्चों, नहीं मिलती कि सर दो सरफेस होती हैं। एक सरफेस होती है कि सर मैटरनल सरफेस होती है, ठीक है। अब मैटरनल सरफेस के अंदर क्या होता है, और एक होती है हमारी <clears throat> fetal surface. भैया होगी या नहीं होगी? कि सर आपने पहले ही बताया था कि दो Placenta के अंदर दो सरफेसेस होती हैं, मैटरनल सरफेस होती है और फीटल सरफेस होती है। अब जो मैटरनल सरफेस होती है बच्चों, उसके अंदर क्या-क्या चीजें आपको देखने को मिलती हैं उसके बारे में हम कुछ बात कर लेते हैं कि सर मैटरनल सरफेस क्या होती है कि it is formed by, it is formed by chorion, या फिर हम कह सकते हैं डेसिडुआ बेसालिस की बात कर सकते हैं। डेसिडुआ बेसालिस होती है नहीं होती उधर की तरफ? बिल्कुल होती है सर। और कह सकते हैं कि also called as basal plate, इसको हमने कल ही बताया था कि बेसल प्लेट कह सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आपसे कि it is formed by, it is formed by chorion frondosum, chorion, आगे बात समझ में, it is formed by chorion frondosum, किसकी किसके, आ, किससे रिलेटेड बनती है बच्चों की? ये सर कोरियन फ्रंडोसम से मिलके बनी होती है। और ये किससे बनी होती है? ये हमारी डेसिडुआ बेसालिस को क्या करती है, फॉर्म करती है। आगे बात समझ में, अगर मैं आपसे बात करता हूं कि इसको हमने बेसल प्लेट के नाम से जाना था और इसको हमने किसके नाम से जानते हैं, आल्सो कॉल्ड एज, किसके बताया था सर हमने, also called as chorionic, chorionic plate के नाम से सर आपने इसको बताया था कि सर इसको हम कोरियोनिक प्लेट बोलते हैं और इसको हमने क्या बोल दिया सर, इसको हमने बेसल प्लेट बोल दिया। ये तो हमने कल की क्लास के बारे में बात करी थी, करी थी या नहीं करी थी? बहुत बढ़िया। अगर मैं आपसे तीसरे पॉइंट की बात करता हूं तो तीसरा जो पॉइंट होता है बच्चों, it is form, it is one by fifth of placenta. जो मैटरनल सरफेस होती है वो कितना बनाती है, वन बाई फिफ्थ पार्ट बनाती है। और ये कितना बनाती है, it is form, it form four by fifth of Placenta यहां तक कोई गड़बड़ है? नहीं है सर। कि सर इसका जो ब्लड वॉल्यूम होता है Placenta के अंदर वो कितना होता है कि सर ब्लड का ये कितना टा-, टारगेट करती है कि सर ब्लड वॉल्यूम जो होता है वो सर डेढ़ सौ एम एल होता है और इसके अंदर जो फीटल का सरफेस का जो ब्लड होता है वो कितना होता है सर साढ़े तीन सौ एम एल देखने को मिलता है। कि सर आ गई बात समझ में, बहुत बढ़िया। और मैं आगे की तरफ चल के बात करता हूं कि सर मेम्ब्रेन जो होती है इसकी, सर मेम्ब्रेन जो होती है वो डल इन रेड कलर की होती है। कि सर इसके ऊपर जो लेयर पाई जाती है वो डल इन रेड कलर की होती है। अगर मैं इसकी बात करूं आपसे तो इसके अंदर कैसी होती है, seen in shiny and grey colour की होती है। कैसी होती है? शाइनी, चमकीली देखने को मिलती है और ग्रे कलर की होती है। देखो सिंपल सी बात है, मैटरनल जब भी आप Placenta को देखोगे तो आपको देखने को मिल जाएगा कि ये Placenta की ये मैटरनल सरफेस है और ये हमारी क्या है, देखो जो मैटरनल सरफेस होगी वो एकदम लाल होगी, क्योंकि मैटरनल सरफेस के अंदर मैटर मदर के अंदर ब्लड ज़्यादा है और जो अ, बच्चे के अंदर जो होगी वो कैसी होगी, एकदम ग्रे होगी, एकदम ग्रे होगी, काली सी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जो लाल सरफेस होती है वो हमेशा मैटरनल सरफेस होती है। आगे बात समझ में, यहाँ तक कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। मैंने आपको डिफरेंशिएशन के बारे में बताया है कि सरफेसेस कैसे कैसे आपको देखने को मिल जाती हैं। आगे बात समझ में, अब मैं आगे चल के आपसे बात करता हूँ कि अगर मैं आपसे बात करूं कि मेम्ब्रेन, इसकी जो मेम्ब्रेन होती है, इसकी जो मेम्ब्रेन होती है, अगर इसकी हम कलर की बात करें, इसको यहाँ पे लिखेंगे कलर की, तो कलर कैसा होता है, डल इन रेड कलर होता है। अगर मैं आपसे बात करूं कि इसकी जो मेम्ब्रेन होती है, membrane does not, membrane does not attach, कि मेम्ब्रेन जो होती है वो अटैच नहीं होती है इससे। क्या होती है कि मेम्ब्रेन जो होती है वो अटैच नहीं होती है और इसके अंदर क्या होती है कि sir umbilical cord attach to the, to the centre and membrane attach it. क्या होती है कि मेम्ब्रेन क्या होती है, सेंटर के अंदर अटैच होती है। क्या आपको बात समझ में आ गई बच्चों कि सेंटर के अंदर कौन सी अटैच होती है कि सर अम्बिलिकल कॉर्ड और मेम्ब्रेन अटैच हो जाती है। क्या आपको बात समझ में आई? मैंने आपको बताया कि मैटरनल सरफेस के अंदर मेम्ब्रेन जो होती है वो क्या होती है, अटैच नहीं होती है, लेकिन जो मेम्ब्रेन अटैच होती है और अम्बिलिकल कॉर्ड जो अटैच होती है वो कौन सी साइड होती है, वो कौन सी चीज़ होती है बच्चों, उस चीज़ को हमने बोला है कि फीटल सरफेस की तरफ क्या होती है, मेम्ब्रेन भी अटैच होती है और अम्बिलिकल कॉर्ड भी अटैच होती है। क्या आपको बात समझ में आई? देखो सिंपल सी बात है, मैं आपको अगर एक डायग्राम के थ्रू बताता हूँ कि सर ये कौन सी साइड है, कि सर ये Placenta है हमारा और ये, ये इसकी पीछे की साइड है, ये, ये एंटीरियर पोर्शन है और ये पोस्टीरियर पोर्शन है, ठीक है। अब आपको समझना है कि ये एंटीरियर है और ये पोस्टीरियर है। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर एंटीरियर में हमारी ये अम्बिलिकल कॉर्ड्स और क्या है, मेम्ब्रेन अटैच है, लेकिन पोस्टीरियर पे तो कुछ है ही नहीं। तो पोस्टीरियर अगर आपको जब भी देखने को मिलता है कि आपको अम्बिलिकल कॉर्ड एक तरफ देखने को मिल रही है, इसका मतलब कि वो फीटल साइड है, इसका मतलब कि वो फीटल साइड है बच्चों, क्योंकि फीटल की साइड ही तो जाती, जाती है अम्बिलिकल कॉर्ड्स। अम्बिलिकल जो कॉर्ड होती है वो फीटल की, फीटस से तो कनेक्टेड होती है, तो फीटल साइड तो वही होगी। और जो बैक साइड होती है, पीछे की साइड जो होती है, जो रेड कलर की आपको देखने को मिलेगी, उसको कहते हैं हम मैटरनल साइड। आगे बात सुन, जिस भी साइड पे आपको अम्बिलिकल कॉर्ड देखने को मिले, इसका मतलब कि वो कौन सी साइड है, वो कौन सी साइड है भैया, कि वो फीटल साइड है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? कि सर बिल्कुल आ गई। चलिए आगे हम बात करते हैं। हमने देखा, अगर मैं आपसे बात करता हूँ, अगले, अगले पॉइंट की बात करते हैं, देखेंगे कि मैंने आपसे बात करी कि इट हैज पॉलीगोनल एरियाज। इसके अंदर क्या होते हैं कि पॉलीगोनल एरियाज होते हैं। अब जो पॉलीगोनल एरियाज होते हैं उनको क्या कहते हैं बच्चों, उनको कहते हैं लोब्स। उनको क्या कहा हमने कि सर बच्चों लोब कह दिया। अब लोब क्या होते हैं, लोब कितने होते हैं, लोब, लोब का मतलब क्या है कि these lobes are further divided into lobules, further divided into lobules. और क्या कह सकते हैं लोब्यूल्स को, कोटाइलिडॉन। क्या कह सकते हैं बच्चों, उसको हम कह सकते हैं कोटाइलिडॉन। और कोटाइलिडॉन मैंने आपको क्या बताई थी कि सर ये फंक्शनल यूनिट होती है, functional unit of the placenta. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये बच्चों। क्या आपको यहाँ तक की बातें समझ में आई? देखो यहाँ तक की बातों में किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि सारी बातें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। जब आप डायग्राम देखोगे Placenta का, जब डायग्राम मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको सारी की सारी जो चीजें हैं वो एकदम क्लियर आपको नजर आएंगी, एकदम क्लियरली आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आपको यहाँ पे ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है कि कैसे यहाँ पे, अ, चीज़ों को देखा गया है। सिंपल सिंपल सी बात मैंने आपको लिखाई है और उनको आपको एक बार और पढ़ना है, आपको ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? चलिए अब हम थोड़ा सा कोटालिडोन के बारे में पढ़ते हैं। कोटालिडोन्स, ठीक है। अब कोटालिडोन्स क्या होते हैं कि मैंने सर आपको बताया था कि is a functional unit of the placenta, कि क्या होती है कि sir functional unit of placenta होती है कि सर टोटल नंबर में कितने होते हैं, कि सर टोटल नंबर में पंद्रह सौ, पंद्रह से बीस क्या देखने को मिलते हैं, कोटाइलिडॉन देखने को मिलते हैं। कितने देखने को मिलते हैं कि सर पंद्रह सौ, पंद्रह से बीस कोटाइलिडॉन आपको देखने को मिल जाते हैं। आगे बात समझ में यहाँ तक की, बहुत बढ़िया। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर दो टाइप का सर्कुलेशन देखने को मिलता है, एक मैटरनल सर्कुलेशन देखने को मिलता है और एक फीटल सर्कुलेशन आपको देखने को मिलता है। देखो हम सर्कुलेशन की बात करते हैं, प्लेसेंटल सर्कुलेशन की हम बात कर रहे हैं, पहले हेडिंग डालेंगे प्लेसेंटल सर्कुलेशन। अब भैया सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूं कि प्लेसेंटल सर्कुलेशन का मतलब क्या है। देखो ये हमारा Placenta है और ये हमारी मदर साइड है, ठीक है, ये हमारा क्या है, मदर साइड है और ये फीटल साइड है। आगे बात समझ में। तो अगर मैं आज की बात करता हूं कि सर इसके बीच में जो ये हमारा क्या है, Placenta है, अगर मैं इनके बीच में होने वाला, इनके बीच में होने वाला सर्कुलेशन को अगर मैं नाम दूंगा तो इसको क्या नाम दूंगा कि यूटेरो, मदर को क्या कहेंगे, मदर का यूट्रस ही तो इन्वॉल्व है, तो यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन कहेंगे नहीं कहेंगे कि सर इसके Placenta और मदर के बीच में होने वाला सर्कुलेशन क्या कहलाता है, यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन कहलाता है। और इसको हम क्या कहेंगे सर, इसको हम कहेंगे कि फीटस, तो मतलब फीटो प्लेसेंटल सर्कुलेशन कहलाता है। सिंपल सी बात है, यहाँ पे किसी प्रकार की कोई कंफ्यूजन की बात यहाँ पे नहीं करी गई है। फीटो प्लेसेंटल सर्कुलेशन होता है और यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन होता है, इन दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। चलिए तो है, एक तरफ डालेंगे फीटो प्लेसेंटल और एक तरफ डालेंगे मैटरनल, मतलब यूटेरो सर्कुलेशन है ना, यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन, और एक होता है फीटो प्लेसेंटल सर्कुलेशन, ठीक है बच्चों। अगर मैं यूटेरो यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन की आपसे बात करता हूं तो इसके अंदर जो पहला पॉइंट आपको देखने को मिलेगा वो क्या होगा कि सर मदर टू Placenta, ये क्या होगा, मदर टू Placenta देखने को मिलेगा। अगर मैं आपसे दूसरी बात करता हूं कि it is present in IBS. IBS का मतलब क्या है बच्चों? आईबीएस का मतलब होता है कि इंटरनल इंटरविलाई सिस्टम या इंटरनल विलाई सिस्टम के अंदर प्रेजेंट होता है। मैंने आपको कल की क्लास में ये चीज़ें बताई थी, मैंने आपको बताया था कुछ डायग्राम बना के कि सर यहाँ पे तो क्या देखने को मिलता है कि सर ये बिलाई सिस्टम होता है और यहीं पे हमारा क्या देखने को मिलता है, मदर का सर्कुलेशन देखने को मिलता है। हम दोनों के दोनों साथ साथ चीज़ें लिखेंगे कि इसको मैंने बोला फीटस टू Placenta, ठीक है। इसको हमने क्या हुआ कि it is present villi, it is present in villi, कि ये बिलाइस के अंदर प्रेजेंट होता है और ये क्या होता है कि इंटर बिलाई स्पेस के अंदर प्रेजेंट होता है। दोनों की बातें समझ में आ रही हैं। देखो कि सर ये तो क्या है, ये तो हमने एक घर बना दिया, ये तो अगर ये बंद होता, अगर ये बंद होता तो इसके अंदर तो ये तो घर हो गया, तो इसका मतलब कि ये तो क्या हो गई, बिलाइज हो गई। आ गई बात समझ में। और ये जो स्पेस है ऊपर जो बन रहे हैं इनको बोलते हैं इंटरबिलाई स्पेस। इसको बोला हमने इंटरबिलाई स्पेस। तो जो बिलाइज होती हैं वो क्या काम करवाती हैं, इन दोनों को, इन दोनों के जो ब्लड होते हैं उनको सेपरेट करने का काम करती हैं। कल की क्लास में मैंने आपको बताया था। चलिए अगर मैं ब्लड वॉल्यूम की बात करता हूं कि सर ब्लड वॉल्यूम कितना होता है, तो सर मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि जो मैटरनल होती है, जो मदर होती है, वो कितना कंट्रीब्यूट करती है सर, डेढ़ सौ एम एल का कंट्रीब्यूशन देती है। और जो आ, फीटल ब्लड जो होता है, फीटल जो ब्लड होता है इसके अंदर वो कितना होता है कि सर साढ़े तीन सौ एम एल देखने को मिलता है। कितना देखने को मिलता है बच्चों, साढ़े तीन सौ एम एल आपको देखने को मिल जाता है। आगे बात सुन में, बहुत बढ़िया। चलेंगे अगले की तरफ। अगर मैं आपसे बात करूं कि it is, it is established by day पंद्रह आफ्टर फर्टिलाइजेशन, कि जो मैटरनल ब्लड होता है वो सबसे पहले आता है। सबसे पहले कौन आता है सर, मैटरनल ब्लड आता है। डे पंद्रह पे आपको देखने को मिल जाता है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि डे पंद्रह पे कौन सा ब्लड सर्कुलेशन, फीटल सर्कुलेशन देखने को मिलता है या मैटरनल सर्कुलेशन देखने को मिलता है। तो आपको अर्जेंट आंसर बताना है, तुरंत आंसर बताना है कि सर डे पंद्रह पे मैटरनल सर्कुलेशन आपको देखने को मिलता है, जबकि कौन सा सर्कुलेशन, जो फीटल सर्कुलेशन होता है, फीटल जो सर्कुलेशन होता है बच्चों वो कितने देखने को मिलता है कि सर डे सेवनटीन पे आता है। कितना देखने को मिलता है sir, day seventeen after the fertilization आपको देखने को मिलता है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? बहुत बढ़िया। अगर मैं आपसे क्वेश्चन करता हूं कि यूटेरो प्लेसेंटल क्वेश्चन ध्यान रखना, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, क्वेश्चन को समझने का तरीका आना चाहिए, ठीक है। तो यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन या फिर हम कह सकते हैं utero placental blood flow at term in IVS. IVS के अंदर मतलब कि इंटरविलस स्पेस के अंदर कितना फ्लो आपको देखने को मिलता है। क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेढ़ सौ एम एल कोई आंसर नहीं देगा, डेढ़ सौ एम एल कोई आंसर नहीं देगा। यहाँ पे फ्लो की बात करी गई है, डेढ़ सौ एम एल तो कंट्रीब्यूशन के लिए होता है Placenta में। Placenta के अंदर पाँच सौ एम एल ब्लड होता है तो उसमें से डेढ़ सौ एम एल होता है, लेकिन इसकी हम फ्लो की बात कर रहे हैं, रूटीन में चलता तो रहेगा कि भैया ये थोड़ी है कि सर आपने बताया कि सर डेढ़ सौ एम एल होता है इंटरविलाइज स्पेस के अंदर, तो भैया ये तो परमानेंटली होता है, ये तो क्या होता है परमानेंटली होता है, ये कभी खाली नहीं होगा। ये कब तक नहीं खा-, खाली होगा जब तक कि Placenta को आउट ना कर दिया जाए। तो इस भैया अब फ्लो की बात कर रहे हैं कि कितना इसके अंदर ब्लड आता है जाता है, कितना आता है जाता है, बताएंगे। इस आंसर का जवाब देगा उसको चॉकलेट मिलेगी। देखो मैं बता देता हूँ, मुझे ही चॉकलेट चाहिए। तो हम बात कर लेते हैं कि इंटर्न, अ, जो आईबीएस के अंदर जो यूटेरो प्लेसेंटल सर्कुलेशन होता है उसके अंदर जो फ्लड होता है वो कितना होता है बच्चों, पाँच सौ से साढ़े सात सौ एम एल आपको देखने को मिल जाता है। और वहीं अगर मैं आपसे दूसरे क्वेश्चन की बात करूं तो इन आईबीएस लिखेंगे, इन आईबीएस या फिर ऐसे लिखेंगे यूटेराइन ब्लड फ्लो, या हम कह सकते हैं uterine blood flow at term, at term पे कितना यूटेराइन ब्लड फ्लो होता है तो भी साढ़े सात सौ एम एल ही आपको आंसर देना है। आगे बात समझ में। अगर मैं आपसे दूसरे क्वेश्चन की यहाँ पे और बात करता हूँ कि sir in IBS, in IVS how many, how many them, how many them ऐसे लिखेंगे, how many blood is replaced per minute, तो आपको बताना है इसे तीन से चार लीटर पर मिनट क्या होता है ब्लड हमारा क्या देखने को मिलता है, रिप्लेस देखने को मिलता है। कि सर आपको इंटरविलस स्पेस के अंदर कितना ब्लड आपको देखने को मिल जाता है कि सर एक मिनट के अंदर तीन से चार, आ, लीटर आपको ब्लड का रिप्लेसमेंट में देखने को मिल जाता है, मतलब आज आके चला जाता है, आके चला जाता है, उसको कहते हैं रिप्लेसमेंट। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? तो यहाँ तक की कंडीशन सबको समझ में आई बच्चों? यहाँ तक की कंडीशन में किसी को कोई डाउट है? अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन और करता हूँ, देखेंगे कि फीटो प्लेसेंटल blood flow at term, कि फीटो प्लेसेंटल का जो ब्लड फ्लो होता है वो 400 ml होता है, कितने में, पर मिनट के हिसाब से होते हैं, ध्यान रखना ये सारे जो ब्लड फ्लो होते हैं कितना होता है बच्चों, 400 ml पर मिनट के हिसाब से क्या देखने को मिलता है आपको, फीटो प्लेसेंटल, उसका, जो फीटस का जो ब्लड होता है उसका जो फ्लो होता है उसको 400 ml पर मिनट के हिसाब से देखने को मिल जाता है। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन की और बात करता हूं, चलो अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, मैं आपको एक चीज बताता हूं, ठीक है। फीटो प्लेसेंटल ब्लड सर्कुलेशन के बारे में सुना है आपने, तो आप उसकी बात करते हैं कि फीटो प्लेसेंटल जो सर्कुलेशन होता है वो कैसे कैसे होता है। हेडिंग डालेंगे, हेडिंग डालेंगे सारे बच्चे, फीटो प्लेसेंटल ब्लड सर्कुलेशन। चलिए तो लिखेंगे फीटो, देखो यहां पे सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूं कि एक तो हमने क्या बनाया, हमारा फीटस बनाया, ये क्या है भैया, ये फीटस है, और ये क्या है हमारा, ये है Placenta, ये है Placenta. आगे बात समझ में। अब यहां से क्या होता है, Placenta से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है फीटस को। इसका मतलब भैया कि ये जो ब्लड जा रहा है वो कहाँ जा रहा है, फीटस तक जा रहा है। अब ये इसका काम कौन होता है भैया, ऑक्सीजनेटेड, ये क्या है हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। ये क्या है बच्चों, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। और कौन कैरी करता है, यहाँ पे सर उल्टा होता है, हमारे अंदर तो क्या होता है, देखो सिंपल सी बात है कि फीटस के अंदर अलग-अलग कंडीशंस आपको देखने को मिल जाती हैं। जैसे हमारे अंदर आर्टरी क्या करती हैं कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, और वेन क्या करती हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं। आगे बात समझ में। लेकिन फीटस के अंदर इसका जस्ट अपोजिट हो जाता है कि आर्टरी क्या करती है वहां पे, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, और वेन जो होती हैं वो क्या काम करती हैं, यहाँ पे वेन जो होती है वो ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने का काम करती हैं। तो Placenta से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा उसको कौन लेके जाएगा, तो सर अम्बिलिकल वेन लेके जाएगी। सर अम्बिलिकल वेन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। क्वेश्चन आपसे कभी भी कैसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है इससे। और मैं आपसे बात करूं कि सर यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि सर यहाँ पे तो हमने बता दिया आपको कि ऑक्सीजनेटेड की बात कर रहे थे, और यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड का जो ब्लड होता है उसको कौन लेके आएगा, उसको कौन लेके आएगा बच्चों, तो यहाँ पे आपको आंसर देना है कि सर ये क्या है, डीऑक्सीजनेटेड क्या है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, है ना। और हम बात कर सकते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब क्या है कि इसके अंदर क्या है बच्चों कि CO2 है, इसके अंदर भरपूर मात्रा में CO2 है। तो इसको कौन लाएगा, इसको लाएगा अम्बिलिकल आर्टरी, ये आपको भूलना नहीं है, ये बहुत बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, इसको आपको बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेना है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों? बहुत बढ़िया। तो मैं आपसे कुछ यहाँ पे बात करता हूँ कि सर हमने बताया कि सर इसके अंदर हमने बात करी कि सर एक तो होता है अम्बिलिकल वेन होती है और एक होती है अम्बिलिकल आर्टरी, एक होती है अम्बिलिकल आर्टरी और एक होती है अम्बिलिकल वेन, ठीक है। अम्बिलिकल वेन की अगर मैं बात करूं आपसे कि अम्बिलिकल वेन जो होती है उसका काम क्या होता है। देखो अम्बिलिकल जो वेन होती है ना बच्चों, अम्बिलिकल वेन का काम मैंने आपको बताया कि ऑक्सीजन को कैरी करने का काम होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले it carry the oxygenated blood from placenta to fetus, मतलब कि Placenta से फीटस तक पहुंचाने का ऑक्सीजन का काम कौन करता है कि सर अम्बिलिकल वेन करती है। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर अम्बिलिकल आर्टरी का काम क्या होता है, तो इसका काम होता है कि carry the carry the deoxygenated blood carry करने का काम करता है। कहां से? कि सही है फीटस से निकलने वाली CO2 को काम पहुंचाता है कि सर कहाँ पहुंचाता है, Placenta के अंदर पहुंचाने का काम करता है। क्या आपको ये दोनों पॉइंट समझ में आए? बहुत बढ़िया। इसके अंदर जो ऑक्सीजन की सैचुरेशन पावर होती है, इसके अंदर जो ऑक्सीजन सैचुरेशन जो पावर होती है वो कितनी होती है कि सर बहत्तर से या सत्तर से अस्सी परसेंट देखने को मिलती है। आगे बात समझ में। और इसके अंदर CO2 की जो पावर होती है, <coughs> सॉरी ऑक्सीजन की जो पावर होती है इसके अंदर कितनी होती है, पचास से साठ परसेंट होती है। इसका मतलब क्या होता है, बच्चे को सिर्फ दस से बीस परसेंट ऑक्सीजन क्या देखने को मिलती है, रिजर्व आपको देखने को मिल जाती है। आगे बात समझ में। तो अब मैं आपसे कुछ बात करता हूं कि क्या होता है कि जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसके साथ सिर्फ अम्बिलिकल आर्टरी आपको देखने को मिलती है और अम्बिलिकल जो वो भी निकल के बाहर हो जाती है। तो उनके जो रेमिनेंट बचते हैं, उनके जो रेमिनेंट बचते हैं उनको क्या कहते हैं? रेमिनेंट में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो मैं आपको बताता हूं कि सर अम्बिलिकल वेन का रेमिनेंट क्या होता है, तो आपको बताना है कि सर क्या होता है, लिगामेंटम टेरिस आपको आंसर देना है। क्या देना है? लिगामेंटम ऑफ टेरिस आपको आंसर देना है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अम्बिलिकल आर्टरी का क्या होता है, अम्बिलिकल आर्टरी का लिगामेंट क्या होता है, तो आपको देना है कि मीडियल अम्बिलिकल लिगामेंट। क्या होता है बच्चों? मीडियल अम्बिलिकल लिगामेंट, इसका आंसर आपको दे देना है। यहाँ तक कि क्लास में किसी को डाउट है बच्चों? आपको यहाँ तक कि क्लास में किसी को कोई डाउट है बच्चों? चलिए अब हम बात करते हैं Placenta के कुछ फंक्शंस के बारे में बात करते हैं कि सर Placenta के फंक्शंस हमें क्या देखने को मिलते हैं। तो उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं कि Placenta के जो फंक्शंस होते हैं वो कैसे होते हैं। कि सर प्लेसेंटल, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं बच्चों? Placenta के कुछ फंक्शंस के बारे में बात कर रहे हैं कि Placenta के फंक्शंस आपको क्या देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं यहाँ पे कि एक्सचेंज क्या करता है कि sir exchange of gases, nutrients and waste product between fetus and placenta. आई बात समझ में कि Placenta के बीच में Placenta और फीटस से एक्सचेंज का काम करता है, जैसे कि गैसेस का एक्सचेंज करता है, एवरीथिंग, किसी चीज का भी एक्सचेंज कर सकता है। इसका सिर्फ काम होता है पहुंचाना और लेना, अच्छे पदार्थों को पहुंचाना किसकी तरफ, किसकी तरफ पहुंचाएगा, फीटस की तरफ पहुंचाएगा, और फीटस से गंदे पदार्थों को जो CO2 होती है उसको क्या करना, अपने तक लेना, और कहां तक पहुंचाना, उसको एक्सक्रीट करने का काम करता है। और क्या क्या काम करता है देखते हैं। Placenta form hormone like estrogen, progesterone, HCG, बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं जिनको क्या करता है, सीक्रेट करने का काम करता है। बहुत बढ़िया। और क्या कह सकते हैं कि it is a work as a barrier, कि भैया ये बैरियर का काम करता है किसके लिए, देखेंगे कि it is a act as a barrier between fetal, fetal blood and maternal blood, कि भैया ये और क्या काम करता है कि फीटल ब्लड के बीच में और मैटरनल ब्लड के बीच में ये बैरियर का काम करता है ताकि दोनों चीजें मिक्स ना हो पाए। बहुत बढ़िया। और क्या कर सकता है, और क्या करता है बताइए फटाफट से।
तो यही सारे जो काम होते हैं, जो नॉर्मल काम होते हैं सारी चीज़ों के आ, मैंने आपको बताए, उसके अकॉर्डिंग आपको क्या देखने को मिलता है बच्चों, ये आ, आपको वर्क देखने को मिलते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट एक वर्क और होता है इसका, P A double P A PAPP-A and beta one glycoprotein is formed by placenta. ये क्या काम करता है कि PAPP-A and beta one glycoprotein, आपको सिर्फ नाम याद रखना है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये कि पप्पा एंड बीटा वन जो होती हैं ग्लाइकोप्रोटीन, उनको क्या करता है ये बनाने का काम करता है। और ये क्या काम करती हैं, ये क्या काम करती हैं कि which act, which act as immuno suppressant, immuno क्या काम करती हैं, which act as a immunosuppressant, immunosuppressant action and prevent rejection fetus. बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये लाइन कि Placenta के अंदर कौन-कौन से हार्मोन्स बनते हैं कि sir PAPP-A and P A double P A, PAPP-A and beta one glycoprotein इसके अंदर बनती हैं, जो क्या काम करती हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट का काम करती हैं फीटस को। देखो आपको सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूं कि जब भी हमारे अंदर, हमारी बॉडी के अंदर कोई भी नई चीज आती है तो वो क्या काम करती है कि सर फॉरेन बॉडी होती है। क्या होती है बच्चों कि फॉरेन बॉडी होती है। अब फॉरेन बॉडी होने के कारण वो क्या करती है कि बॉडी के द्वारा उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है, उसको मार दिया जाता है या फिर उसको रिजेक्ट कर देते हैं कि बॉडी उसको एक्सेप्ट नहीं करती है। तो इसका मतलब क्या है कि उसको ब्लड सप्लाई नहीं करेगी, प्रॉपर उसको वर्क नहीं करेगी, उसको कॉपरेट नहीं करेगी बॉडी। अब कॉपरेट नहीं करेगी तो फीटस, फीटस भी क्या है हमारे लिए, फीटस भी क्या है बच्चों, फीटस भी न्यू है कि भाई बॉडी के लिए तो नया पदार्थ है फीटस भी। तो फीटस के अंदर, इसके अंदर क्या होता है, जैसे ही Placenta बनता है, Placenta क्या करता है कि P A double P A और बीटा वन का क्या करता है, रिलीज करता है। और रिलीज क्या काम करता है, ये, ये करते हैं हमारे इम्यूनोसप्रेसेंट का काम करते हैं। और इम्यूनोसप्रेसेंट क्या होते हैं बच्चों, इम्यून सिस्टम को सप्रेस करके रखने वाले होते हैं। तभी तो हम कहते हैं जब हमारा इम्यून सप्रेस होता है तभी तो हम कहते हैं कि प्रेग्नेंट लेडी को कभी भी क्राउड के अंदर नहीं ले जाना चाहिए, है ना, ऐसी जगह कोई भी जगह नहीं ले जाना चाहिए ताकि इन, उनको इन्फेक्शन ना लगे, क्योंकि उनके अंदर क्या होता है कि इम्यून सिस्टम जो होता है बच्चों वो वीक हो जाता है। क्यों होता है, क्योंकि इनके कारण जब इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा तो किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन इजीली उनको लग सकता है। इसीलिए हमें क्या करना है कि इन चीज़ों को प्रिवेंट करना होता है कि फीटस क्या हो सकते हैं उसको रिजेक्ट ना करे, इसी चीज़ों को। इसीलिए क्या करते हैं कि पप्पा एंड ग्लूका बीटा जो वन होता है उसको रिलीज करवाता है कौन, Placenta. यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसको अच्छे से ध्यान कर लीजिएगा।
आगे बस में तो थैंक यू सो मच आज की क्लास के लिए। कल हम जो पढ़ेंगे क्लास के बारे में वो हम अबनॉर्मलिटीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि Placenta के अंदर कौन कौन सी अबनॉर्मलिटीज़ आपको देखने को मिल जाती हैं। तो थैंक यू सो मच, पढ़ते रहें बढ़ते रहें। क्लास पसंद आई हो तो like and like share and subscribe जरूर करिएगा। Thank you so much.